हेलो फ्रेंड हम पहुंच चुके हैं सिता वाटर पॉल या सिता पॉल अब हम नों निच्छ जा रहे हैं और चारकर का व्यू दिखा रहे हैं किस तरह का है और काम चली रहा है हम देख सकते हैं और तीन-चार साल से ही लोग यहां आने लगे हैं पाइदे नहीं जानते थे शिता पॉल के बारे में और शिता पॉल नाम इसलिए है यहां का यहां सिता जी का चरन है चरन पादुकम इसलिए यहां का नाम चरिता पॉल नाम रखा गया है अब सामीर देख सकते हैं चरिता पॉल का अगर भी एक अच्छा जहर्णा है बरसात के समय में बहुत सुंदर दिखता है चरिता वाटर के और अब नीचे पहुंचने ही वाले हैं यहां पिकनिक के लिए बहुत भीवरे काम भी चल रहा है और घूमने के लिए बहुत अच्छा प्लेस है आप सब जरूर आएं देखिए कैसा है और इसके बाद सिता पॉल से हम लोग पहुंच चुके हैं जोना वाटर पॉल बहुत सारी भीड़ है यहां चारो तरफ अज मेला भी है 15 जन्वरी 2023 टूसु मेला लगता है और बहुत ही भीड़ रहती है यहां अनिक परकार की समाने यहां मिलती है खेलोने खाने के समान इसलिए यतना भीड़ है स्वासराबा आपको दिखा दे रहा हूँए यहां गोतम बुद के मूर्ती भी है उपर नीचे और बहुत सुंदर जर्ना भी है इसे गोतम धारा या जोना पॉल भी बोलते हैं गोतम धारा जल परबात या जोना पॉल दोनों नाम से यह जानते हैं वह प्रसित जगह है तूरिस्ट असल और तिकनी भी यहां आते हैं बलाने के लिए चारोतर जंगली जंगल है और मेला भी लगा हुआ है अनेक परकार के समान भी बचाता है और फोटो में देख उते हैं और मेला का नजरा लिखते हुए लोग आगे बट रहे हैं हमाले भी बेचा रहे हैं राचीन मंदिर है गोतम बुद का वीडियो अच्छों लगेत लाइक सब्सक्राइब और बायल आइकन दबा दे जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं अब आपको देखते हैं बहुत ही घिर है चारत अब देखिएगा तो आदबी है आदबी मजरा रहा है कि दूसर मिला लगता है जो नाम है राची से 30 या 25 किली मिता है जोना वाटरकुल और सीटा वाटरकुल बहुत ही अदबी है